पिहोगवा नई सब्जी मंडी में कई सालों के बाद शुरू हो चुकी है सब्जी की बोली जहां मतर 3500 रुपे क्विंटल और आलू 1200 रुपे क्विंटल विका आपको बता दें कि पहले कई सालों से बोली ना होने के कारण व्यापारी किसानों के खेतों में से ही सभी तरह की सब्जीयों को ओने पोने दामों पर खरीद रहे थे जिसमें किसान को काफी नुकसान होता था आपको बताते चलें कि इसी बीच भुपेंदर सिंग ने अपने साथी के साथ मिलकर मतरवा आलू की बोली शुरू करवाई जिस दौरान भुपेंदर सिंग को काफी मुश्किलों का सामना भी करना पड़ा लेकिन हिम्मत ना हारते हुए सब्जी की बोली जारी रखी और इसी में जब किसानों को बोली के बारे में पूछा गया तो किसानों ने खुशी जाहिर करते हुए कहा कि इस बोली से हमें बहुत फायदा मिला है अब हम अपनी सब्जी की फसल को अच्छे दाम पर बेख सकते हैं वो भी शाम को ही सुभा का इंतजार नहीं करना पड़ बिख यौब पिस्जी कुछी दिनों से पहले जस पंदरदों से पहले शूरू की है जोह की पहले किसान जौनते से अपने खैत में ही मतर जया अलू बिक्री बेच यघ जेते थे जिस से किसान को अपना अचोन ब Cruisey नहीं मिलते था लेकिं किसानों ने हमारेत सांपर करके इस बोली को शाम के साथ वजे शुरू करवाई है, जिसके किसानों को अपना उची दाम मिल रहा है। इसके किसान बोल रहा हूं, मैं उर्णाई गों को रहने वाला हूं। और मेरे को ये बोली का सिस्टम बहुत बढ़िया लगाई जी यहां से पहले हम सुबह आते थे और सुबह आने करने हमें सुबह जल्दी उठना पड़ता था और साम तक हम काम करते थे खेद में तो बहुत इकता थी अब हम साम को सबी बेच रहे हैं मारे को बहुत ही मज़ा राजी और रेट भी दाम भी हमको पूरा मिल रही और इसकर करके हमको यह बहुत खुशी है कि यह शाम की बोली आगे तक चलती रहे मैं यह कैना चाहता हूं कि जो यह बोली स्टार्ट हुई है यह सबसे अच्छी बात है किसान काफी तंग होता है थूं काफी पढ़ जाती है रस्ते में ने में भी शेहर आने में में मांडी में वह काफी दिक्क्त आती है और शाम को उसको कोई परिशानी नहीं है और वो अपना काम करके अपने शाम को अपना गर पर अराम से जा सकता है